हाई फ्रेंड्स आप सब्सक्राइब करता हूं दिए अफशी लिन पर दोस्तों डिया डियो तरप से डिया डियो डी अर्डियल हाई तरवाज की तरप से एक अपिनिस के बहुत ही बंपर अपर्चुनिय निकल का रहा है सामने दोस्तों यहां पर आइटे के 15 ट्रेट को मौक सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों इस वेबसेट में आकर एक गूगल फॉर्म में आपको सभी डॉकुमेंट्स अप्ले करना पड़ेगा दोस्तों दस दो इस से पहले आपको अप्लोट कर दिना है दोस्तों और यहां पर सिर्फ ऑंलाइन मोड की तरहीं आप अपलाइब कर सकते दुस्तों इसके बाद बाद करते हैं दोस्तों दाइपरेंटनेशल एंगश्टपर वान-ोर्ट्रेनिंग आपका एक साल के ट्रेनिंग होंगा इन कंप्लिटिशन आफ ओनलाइन अप्लिकेशन मनले मिस्मैच ओफ डेट ऑफ बर्थ नेम फ़र्थ नेम एससे सर्टिफिट अनलाइन अप्लिकेशन एक्जेट्रा एंड इनलिविजिबल एंड अपलोड डॉकुमेंट्स विल भी रिजेक्टे इनलिविब दूलिवेशन के दिलोंठ जलिबकेशन सवार्ण ओफ दाइन अपलोड 어요 मझा बनले मिदो certificate from a registered medical practitioner, police verification, certificate, original certificate, 10th ITI caste, Aadhar card and bank passbook, two recent passports and photographs at time of joining. One selected candidate should report to DRDL Hyderabad within 10 working days or else their engagement for training will automatically be terminated without further intervention. आपको 10 दिन के अंतर जाना है दोस्तों, आपका सलेशन होने पर. दोस्तों, इसके बाद बताते हैं दोस्तों, कोई TADA नहीं दिया जाएगा, स्टाइपेंट प्रोवाइट के जाएगा, कॉप टूल्स के दोवारन, प्रोवबल देट अपकोमेंसमेंट अप्रेनिंग एप्रिल और फॉर्दर के लिएफिकेशन ऑन कुईरीज इमेल आप इमील भी कर सकते हैं इमेल अडरिस पर दोस्तों, इसके बाद आपको बताते हैं दोस्तों, आपको अप्रेंटिश्प इंडिया पर अप्लेग करने के बाद आप इस वेबसाइट पर आयें दोस्तों, मैं आपको पर लेज चलता हूं दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यह पर एक Google फर्म दिया गया है दोस्तों इस Google फर्म में आपको सबसे पहले अपना email address करना है दोस्तों यहाँ पर आप अपने email address देदीजिए इसके बाद देखते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको रिसेंट पासपोर्ट साइज कलर फोटोग्राप अप्लोड करने दोस्तों मैक्सिमा साइज वन एम भी तक होना चाहिए जे पीजी फर्मेंट में और आपको इसके बाद आई ट्रेट करना है आपने कौन से ट्रेट साइट है जैसे अटेंट अपरेटर केमिकल कारपेंटर ड क्यों चैनल आपको देना है और पर यहां पर नाम किया है चैनल के साथिपेट पर नाम क्या है यहां पर अपको लिखेक लिकना इसके बाद आपको जेंडर करना है जेंडर स्लेट करने के बाद दोस्तों आपको डेट ऑब बर्थ स्लेट करना है जो कि आपको 10 के सेटिफिट में है उसके बाद दोस्तों फदर्स नेम स्लेट करना है एक दम मिसमैच नहीं होना चाहिए दोस्तों 10 के सटिफिट में आपको जो फदर्स नेम होई नेम आप डाल या यूर जिसमें मतलब जेनरल जिस काड़िए से पढ़ते हैं पीडबलुडी या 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 नो क्यार सकते हैं मतलब पीडबलुड यह करेंगे एड्रेस फिल करना है दोस्तों आपको पूरा इसके बाद आपको इस्टेट फिल करना है इसके बाद आपको डिस्टेट फिल करना और दोस्तों इसके बाद mobile number apprenticeship profile registration आपने जो mobile number register किया था वह same to same mobile number दीजिए दोस्तियां पर और दोस्तों इसके बाद email id be same to same दीजिए जो आपको apprenticeship रिंद्ड.gov.in पर है वहीं आपको देना है इसके बाद बात करते दोस्तों कि मोबाइल नमबर सेमी कीजिए इसके बाद मैक इमल इडी और अपरेंटिशिप इंडिया यह इसके बाद आईटे मैक्सिमाम माक्स है आपने अगर एक साल का इटे किया है तो आपको पता है कि 700 नमबर होता है एक साल का इसके बाद दोस्तों आईटे फाइनल यह माक्सिट अपलोड करने अपको एक एक एमबी साज तक होगा और सब कुछ आप फिर से एक बाद चिक कर लिए दोस्तों इसके बाद आपको आखिर में सम्मिट अप्शन सम्मिट स्लेट करने दोस्तों